तो हेलो गाइस, पिछले वीडियो में मैंने रॉक्सी जो कि एक पॉइजन टाइप जिम लीडर थी उसे हरा के तुम्हारे भाई ने सेकंड जिम बैच जीत लिया। ये तालियां इस बात पे। तो इस फाइट में मेरा टेपिक जो पिगनाइट में इवॉल्व हो गया। अच्छा हुआ भाई ये पिगनाइट में इवॉल्व हो गया, वो भी सही टाइम पे, नहीं तो बैच जीतने में बहुत मुश्किलें हो जाती। वैसे वो सुपर हीरो वाला रोल करके काफ़ी मज़ा आया, बट यार मूवी के पैसे ये लोग ने दिए ही नहीं, फ्री में काम करवा के मेरा बहुत गंदा ये लोग ने काट दिया। कोई चलो कोई बात नहीं। अब एनीवेज दिल पे पत्थर रख के फाइनली मैं निकला नेक्स्ट जिम की ओर। यार मुझे मेरे खबरी से पता चला कि नेक्स्ट जिम कैस्टेलिया सिटी में बग टाइप पोकेमॉन का है और उसके जिम लीडर का नाम बर्ग है शायद से। हाँ, पर तुम्हारे भाई को तो कोई टेंशन ही नहीं था क्योंकि अपने पास तो fire type Pokemon Pignite already है। बट साले ये सिटी एग्जैक्टली कहाँ थी ये इसका कोई आइडिया मुझे नहीं था। तो घूमते घूमते मैं आ गया यहाँ पे और देखा कि रॉक्सी टीम प्लाज्मा के साथ कुछ खिचड़ी पका रही थी। तो मैं भी चमचा और प्लेट लेके निकल पड़ा। मेरे आते ही हीरो भी पता नहीं कहाँ से आ गया। ये लोग कुछ न्यू इविल प्लान के बारे में बातचीत कर रहे थे। तभी अपना हीरो भाई भड़क गया और बोला कि मैं सभी को चुन चुन के मारूंगा। तभी मैं बोला हीरो को, भाई भाई थोड़ा रिलैक्स और चिल मारना। पर हीरो तो भाई हीरो है, सीधा फाइट करने कूद गया। इजी बैटल करके मैंने एक मेंबर को तो निपटा दिया और हीरो ने भी दूसरे वाले मेंबर को निपटा दिया। हारने के बाद टीम प्लाज्मा भाग गई। अपना भाई हीरो बोला कि टीम प्लाज्मा रूट 20 पे कहीं तो छुपी हुई है। तो फिर क्या तुम्हारा भाई निकल पड़ा रूट 20 की ओर। मैंने काफ़ी जगह टीम प्लाज्मा को ढूंढा पर उसका कोई मेंबर दिखा नहीं। तो फाइनली मुझे एक मेंबर दिख गया और उसके साथ एक ज़बरदस्त फाइट की और उसे भी हरा दिया। तो टीम प्लाज्मा को हराने के बाद मैं आ गया यहाँ पे और पता चला कि रॉक्सी का फादर मुझे नेक्स्ट सिटी में छोड़ सकता है। तो फिर क्या तुम्हारा भाई और हीरो हम दोनों निकल पड़े बोट से नेक्स्ट सिटी की ओर। यारो ये सिटी बहुत ज़्यादा, मेरा मतलब बहुत ही ज़्यादा बड़ी थी। तो फाइनली हम दोनों नमूने पहुंच गए कैस्टेलिया सिटी में और पहुंचते ही हीरो निकल पड़ा टीम प्लाज्मा को ढूंढने। मैं बोला हीरो तुझे जहां जाना है जा, मैं तो सिटी घूमने वाला हूँ। तो हीरो तो निकल गया पर मैं घुस गया इस बड़ी वाली शिप में, क्योंकि मेरे खबरी ने मुझे कहा था कि इस शिप में भाई काफ़ी तगड़े तगड़े ट्रेनर है। तो मैंने शिप के सभी से ऑलमोस्ट सभी ट्रेनर से फाइट करके उन्हें बैटल में हरा दिया और हराने के बाद फाइनली वही कैस्टेलिया सिटी में उतर गया। तो शिप से उतरने के बाद मैं सीधा चला गया पीसी में, सभी पोकेमॉन को हील किया और फिर निकल पड़ा अपने थर्ड जिम को जीतने की ओर। जैसे ही मैं जिम पहुंचा तो चाचा बोला कि जिम लीडर तो यहाँ पर है ही नहीं। तो मैं भी बोला चाचा कुछ तो खबर दे दो यार, कहाँ है जिम लीडर। तभी पीछे से आयरिश आई और पूछने लगी कि are you looking for team Plasma. तो मैं बोला yes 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 madam, but ये पहले तो मुझे जिम बैच जीतना है। ये आयरिश ने तो मुझे घसीटते हुए यहाँ तक ले आई और बोली कि टीम प्लाज्मा शायद इस गटर में छुपी है। उतने में पता नहीं हीरो भी कहाँ से टपक पड़ा और सीधा गुस्से में पूरा गटर में ही घुस गया। यार इस टीम प्लाज्मा को सीरियसली ये गटर ही मिला था छुपने को। गटर, सीरियसली गटर, याक। फिर मैं और हीरो टीम अप करके गटर में टीम प्लाज्मा को ढूंढने निकल पड़े। रास्ते में काफ़ी सारे ट्रेनर से डबल बैटल की और फाइनली टीम प्लाज्मा हमें मिल गई और गटर में हमारी ज़बरदस्त फाइट हुई और फाइनली इस सिटी का जिम लीडर भी मुझे मिल गया, वो भी गटर में। तो सभी अपने रास्ते निकल पड़े, हीरो भी निकल गया। मैं बोला भाड़ में जाए ये गटर वाली प्लाज्मा, मैं जाता हूँ मेरा थर्ड बैच जीतने को। और अब हमारा मेन इवेंट यहाँ से चालू होता है दोस्तों। So stay tune guys and let's go to gym. तो ये आ गए हमारे जिम में। Hello, you are probably tired for wandering all over the crowded streets of Castelia city looking for team Plasma and the gym leader. So here I will give you this. I know fresh water ही देगा, हे दे बोला था ना। The team of this gym is none other than cocoons. Okay, you head upward by going inside the cocoons and travelling up the threads. The threads are definitely connected to birds eventually. तो चलो हमें हिंट दे दी है हमारे ताऊ ने या चाचा ने, व्हाटएवर। ओके, तो ये ऐसे काम करता है। ये रहा हमारा पहला trainer guys. What do you think this Pokemon gym, how should I say, isn't it full of outrageous and mysterious charms? तो ये शुरू होती है हमारी पहली बैटल। ये तो जोकर निकला, हार्ली क्विन। तो हार्ली क्विन भेज रहा है, कौन सा पोकेमॉन है, स्वीडल। ओके, तो कोई बात नहीं, गो पिगनाइट। पता है ना गाइस हमारे पास फायर टाइप मूव है, फ्लेम चार्ज पिगनाइट, जोरदार फ्लेम चार्ज जो बग टाइप को सुपर इफेक्टिव है। क्रिटिकल हिट, ये हुई ना कुछ बात मेरे दोस्त पिगनाइट, स्पीड भी बढ़ गई।
322 HP, एक और स्वीडल। ओके कोई बात नहीं, इग्नाइट जोरदार, एक और बार फ्लेम चार्ज। यार ये नहीं बचने वाला, पिछले वाला ही नहीं बचा तो ये कौन से बचेगा। एक और क्रिटिकल हिट पिगनाइट ने दे दिया और ये निपट गया। तो अब हम आगे जाते हैं, यहाँ से पहले यहाँ जाते हैं, क्या है देखेंगे। ए जूम, अरे भाई ये तो मैं नीचे आ गया। इसे जाते हैं ऊपर, चलो वो साइड वाले जगह पे जाएंगे, देखेंगे यहाँ से क्या होता है। ओके तो ये अपर साइड में जा रहा है इसका हेड। ओके तो सही जगह पे मैं आ गया। ये तो क्या है, ओ भाई ये क्या है? अरे भाई निकला trainer. When the cocoon breaks open the one that pops out is Mo. On that note have a battle with Mo. हाँ भाई चलो चलो बैटल ही करेंगे, मैं बैटल करने ही तो आया हूँ। तो इसके पास भी दो पोकेमॉन है, तो पहला पोकेमॉन कॉम बी भेजा है। तो चलो पिगनाइट मुकाबला करो। पिगनाइट यूज कॉम क्रश। अरे यार गलती हो गई, गलती हो गई, गलती हो गई। ओके तो गस्ट इसका भी सुपर इफेक्टिव मूव है अपने पर। तो अब यूज करो Pignite full power flame charge. अब नहीं बचने वाला। ये गया इसका पहला पोकेमॉन और ये आया एक और स्वीडलून, सॉरी स्वीडलून। ये अच्छा, ये तो इसका इवोल्यूशन पोकेमॉन है। चलो कोई बात नहीं, use flame charge Pignite, super effective move के साथ ये भी निपट गया। तो सेकंड ट्रेनर भी निपट गया है दोस्तों। 690 एक्सपीरियंस पॉइंट और लेवल 24 पे फाइनली पहुंच गया है हमारा Pignite. That's right, I was okay. Hiding makes the battle in 6 dull, you know. Okay तो रास्ता इसने दे दिया, तो मैं जा रहा हूँ अंदर और फिर आ गया, ओ तो नीचे आ गया मैं। तो एक और ट्रेनर ये रहा। You thought you could get through here, think again. So also thought I am just blocking your way. ठीक है भाई ब्लॉक कर दे, कोई बात नहीं, मैं तुझे भी हरा दूंगा। एक और जोकर, इसका नाम है गैरी।
एक और स्वीडल। तो चलो जाओ पिगनाइट, जोरदार फ्लेम थ्रो चार्ज अटैक। भाई तू नहीं बचने वाला, तू नहीं बचने वाला। मेरा स्पीड भी बढ़ गया। इसके पास दो थे या शायद दो ही पोक नहीं, हाँ दो थे। तो ये आ गया कॉम्बी। कॉम्बी भी कैसे बचेगा मेरे फ्लेम चार्ज से। चलो जाओ पिगनाइट, यूज फ्लेम चार्ज। एक और सुपर इफेक्टिव मूव और ये भी ट्रेनर चला गया। Bye bye. अरे एक और पोकेमोन बचा है, ड्विबल। ओके तो ये केकड़ा आ गया है। केकड़े को शायद फ्लेम चार्ज नहीं यूज़ होगा, सुपर इफेक्टिव नहीं है क्योंकि ये रॉक टाइप बग है। ये तो क्रिटिकल हिट तो लग गया। स्टर्डी बॉडी, सैंड अटैक नहीं यार, सैंड अटैक से मेरा अटैक मिस होगा, मेरी एक्यूरेसी भी लेस हो जाएगी। एक और बार ट्राई करते हैं फ्लेम चार्ज से। Pignite come on, use flame charge full power. एक ही HP बची थी, उसके लिए भी फुल पावर। <laughs> My my. तो चलो अब यहाँ से मैं अंदर जाऊंगा। ये आया दूसरे साइड से, एक और ट्रेनर दिख रहा है, तो चलो इससे भी फाइट कर लेते हैं। You are just one step away from being able to, but before that I have to try to stop you. Okay stop कर ले। तो ये आ गया एक और जोकर जो हमें स्टॉप करने वाला है, हार्ली क्वीन एंडर्स। ओहो, तो ये फिर से ड्वेल ईबेल को भेज रहा है। तो हम भी भेजेंगे पिगनाइट और यूज़ करेंगे फ्लेम चार्ज। ये अगेन स्टर्डी यूज़ करेगा। ये तो 1 HP तक पहुंचा ही नहीं। तो एक और बार इसने सैंड अटैक घटिया मूव कर दिया, इससे मेरे पिगनाइट की एक्यूरेसी लेस हो गई है। तो मैं यूज़ करूँगा आर्म थ्रस्ट को और उसने अवॉइड ही कर दिया ये। स्मैक डाउन, ये कौन सा भाई अटैक है, क्रिटिकल हिट सीधा। ओ नहीं नहीं नहीं, चलो भाई मार मार जोरदार आर्म थ्रस्ट, कम ऑन। अरे नहीं यार, इसने 2 हिट कर दिए। एक और बार सैंड अटैक, फिर से एक्यूरेसी कमज़ोर हो गई। अब अगर तू नहीं मारा पिगनाइट तो ये तुझे हरा देगा पक्का। देखा, मैंने बोला था, अवॉइड कर दिया। चलो एक और बार ट्राई करते हैं, यूज़ आर्म थ्रस्ट, एक और अवॉइड। यार मैंने बोला था पिगनाइट तुझे सैंड अटैक तुझे मारना था, 2 हिट मार के कोई फ़ायदा नहीं था। चलो एक और बार ट्राई, 1 अटैक और 2 हिट। शाबाश मेरे दोस्त पिगनाइट, बढ़िया।
322 experience point, level 25। और बार ये आ गया स्वीडलून सॉरी। तो इसे यूज़ करेंगे हम फ्लेम चार्ज से। चलो जाओ जोरदार फ्लेम चार्ज। ये तो निपटने वाला था यार। वो जो वीडल पोकेमॉन है ना, वो रॉक टाइप और बग टाइप दोनों का कॉम्बिनेशन है, और रॉक टाइप को फ्लेम चार्ज मतलब fire type move super effective नहीं होता। तो अब जाएंगे सीधा ऊपर। अरे ये क्या था? <laughs> गलत टर्न ले लिया, हमें साइड से जाना था। तो चलो हम साइड से जाएंगे। और ये आ गए फाइनली जिम लीडर बर्च के कमरे में। तो उससे पहले हम देंगे खुद को फ्रेश वाटर ताकि पिगनाइट की एचपी बढ़ जाए। इसके बाद हम जाएंगे सीधा बर्च से मुकाबला करने। Hey, good work back there in the sewers, मतलब gutter. My bug type Pokemon have been securing with excitement about getting to battle you. I would say by my bug type Pokemon are pretty great. Come on, let me brag a little. Wibbles around little eyes are cute. It's resilient and reliable. My ace is Levany. It's really the best. हाँ मुझे पता है भाई, मेरे खबरी से सब पता चल गया है मुझे। I think it's so sweet how it makes clothes for other Pokemon. Of course, I am really proud of all of my Pokemon. Okay, well now let's get right to it. भाई तेरे पोकेमॉन की सभी जानकारी मुझे मेरे खबरी ने दे दी है, तो मैं भी पूरे जोश में हूँ और मेरा पिगनाइट भी। तो बंदा 3 पोकेमॉन लेके आया है। पहला पोकेमॉन भेजा स्वीडलून, तो हम भी भेजेंगे हमारे पिगनाइट को। तो चलो जाओ पिगनाइट, यूज फ्लेम। नहीं, पहले वर्कअप यूज़ करेंगे ताकि अटैक फटाफट एक ही झटके में सबको ख़त्म कर दे। तो स्पेशल अटैक और अटैक बढ़ा दिया। अरे नहीं यार, ये स्प्रिंग शूट यूज़ किया, इससे मेरी स्पीड और कम हुई। कोई बात नहीं, स्पीड बढ़ाने के लिए हमारे पास एक स्पेशल मूव है जिसका नाम है flame charge. Pignite use flame charge. तो ये गया स्वीडलून ख़त्म, और हमारी स्पीड भी फिर से नॉर्मल हो गई है। 767 पॉइंट्स। ये आ गया वो रॉक टाइप बग पोकेमॉन।
फीबल। तो चलो इसे भी फ्लेम चार्ज यूज़ करेंगे, क्योंकि हमने वर्कअप यूज़ किया है तो हमारी अटैक पावर और स्पेशल अटैक दोनों भी बढ़ गए। फिर भी ये बच गया, फिर भी ये बच गया। वो रॉक पॉलिश ने इसका डिफेंस काफ़ी हद तक बढ़ा नहीं, स्पीड बढ़ा दी। ओके, तो रॉक पॉलिश से स्पीड बढ़ती है, कोई बात नहीं, हम भी अपनी स्पीड बढ़ाएंगे। यूज़ करेंगे फ्लेम चार्ज एक और बार। चलो पिगनाइट यूज़ फ्लेम चार्ज। तो भाई ये तो चला गया। अब बचा है इसका आखिरी और मेन पोकेमॉन लिवानी, क्या लिवेनी, पता नहीं क्या नाम है, बद्री ने तो ऐसा ही कुछ कहा था मुझे, लिवानी। तो ये नाचने गाने वाला इसका डुप्लीकेट ही दिख रहा है ये। तो चलो यूज फ्लेम चार्ज पिगनाइट, इसे भी निपटा दो, एक ही फटके में ये मरना चाहिए। और इसी के साथ हम ये मैच जीत गए। Livani fainted. Pignite gain 1461 experience point. It's over. You are incredible. Oh, you are very strong indeed. I guess it's no surprise I lost. Here, take this insect badge. I think it will suit you. ये आ गया मेरा बैच और अब इसे भी हम अपने डब्बे में डालते हैं। 0 receive insect badge. Oh, the insect badge suit you even better than I thought it would. If you have 3 badges, Pokemon level 14 will obey you, including traded Pokemon. And you know what? I will give you this. Chal de bhi de Struggle Bug 76 TM. The Struggle Bugs also lower the special attack of the target that was damaged. I am the best guy to tell you this. It's the little things that count. तो एनीवेज गाइस, इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में इस अननोन पोकेमॉन के बारे में भी बता देना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए tata, good bye and thanks for watching my video.